हाई एपटीवन कैसे हूँ आप सब आप से बहुत ही अच्छे होंगे और खुश होंगे तो चली आज बनाते हैं बहुत ही आसान तरीके से बनने वाली यमी और टेश्टी चौकोलावा केक जिसे बनाने के लिए बहुत ही कम इंगिडियन्स लगेंगे और फटाफट बनके य यहां पर देखें कितना अच्छा यह चौकोलावा केक बनाएं तो बहुत ही कम इंगिडियन्स लेंगे और इस केक को बनाने के लिए मैं यहां पर सब से पहले चौकलेटी फ्लीवर का कोई भी बिसकित ले लेंगे इसके लिए सब से अच्छा बिसकित होगा ओरियो बिसकि करोगे एक पैकेट एनफ हो जाएगा इसके लिए यहां पर सबसे पहले पैकेट से निकालने के बाद हम सारे बिस्किट को अपने हाथों से तोड़ लेंगे छोटे-छोटे पीसों में आप चाहो तो इस बिस्किट को ग्रेंडर जार में डाल करके ग्रैंड भी कर सकते हो यहां पर देखे इस तरीके से मिक्स कर लेंगे और यह जो दूद है मतलब मिल्क मैंने बॉयल कर रखा था और रूम टेंपरेशर पर कर लिया था केक बनाने के लिए कभी भी कोई भी चीज गर्म नहीं यूज करना होता है सबको हम रूम टेंपरेशर पर करके ही यूज करे देंगे और यहां पर देखे एक तम अच्छा सा यह पेश्ट बनके त्यार हो गया है तो अब हम इसे साइट कर देंगे और यहां पर लेंगे सिल्वर का यह जो बॉक्स आता है इसमें लोग खाना वेगर अभी पैक करते हैं तो इसके अंदर हम इस लिक्विड को डालेंग डाल देंगे यहां पर कोई भी चॉकलेट अभी उज़ कर सकते हो जैसे डेरी मिल्क हुआ या डार्क कमपॉंड चॉकलेट है अगर आपके पास तो उसे भी आप इसमें कट करके डाल सकते हैं और अब हम इसको अच्छे से कवर कर देंगे और कवर करने के बाद अब हम इसे बेक करेंगे तो चलिए हम इसे बेक करते हैं और मैंने आज बेक किया है microwave में तो मैक्रोवेब में मैं 15 Minutes के लिए इसे बेक करने वाली हूं एक दम जहां पर हमने चॉकलेट डाला था तो यह देखे चॉकलेट कितने अच्छे से मेल्ट हो गया है मेरी यमी और टेस्टी चॉकोलावा केक बन के तियार है आप इसे एक बार जरूर ट्राइ कीजेगा वीडियो अच्छी लगीगे वीडियो को लाइक कीजेगा चैनल को स सकत्सकार चैनल, को बना है नसे एक बना है वीडियोगा के लेका रेखे